नमस्कार, मैं Dr Kunal Pai एक Pediatric Nephrologist हूँ और आज हम बात करने वाले हैं क्या होता है urinary tract infection. आपने बहुत बार सुना होगा आपके बच्चे के चाइल्ड स्पेशलिस्ट से कि आपके बच्चे को UTI यानी urinary tract infection है। तो ये urinary tract infection होता क्या है, कैसे होता है और इसमें क्या-क्या करना चाहिए, इसके बारे में हम आज के वीडियो में बात करेंगे। एंड तक वीडियो देखना ज़रूर। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। तो UTI समझने से पहले हमें हमारा यूरिनरी सिस्टम को समझना पड़ेगा। पहले हमारे यूरिनरी सिस्टम में आते हैं दो किडनीज, एक लेफ्ट और एक राइट, जहां यूरिन बनता है। उसके बाद आता है पेल्विस, जहां यूरिन इकट्ठा होता है और यूरेटर्स के माध्यम से वो bladder तक यूरिन को पहुंचाते हैं। bladder में यूरिन जमा होता है और जब यूरिन का प्रेशर बढ़ जाता है तो सही समय पे urethra से निकाल दिया जाता है। तो अब ये kidney से urethra तक किसी भी जगह पे अगर इन्फेक्शन हुआ हो तो उसे हम urinary tract infection कहते हैं। अगर सिर्फ किडनीज का इन्फेक्शन है तो उसे हम अपर UTI या पाइलोनेफ्राइटिस कहते हैं। पेल्विस से urethra तक कोई इन्फेक्शन हुआ तो हम उसे लोअर UTI कहते हैं। तो अगला सवाल होगा, ये UTI होता कैसे है? तो पहले तो अगर खून में इन्फेक्शन हो तो यही इन्फेक्शन kidney तक पहुंच के वहां पे UTI करवा सकता है, उसे पाइलोनेफ्राइटिस कहते हैं। दूसरा तरीका है कि अगर पेशाब की जगह यानी अगर अपने प्राइवेट पार्ट्स में गंदगी हो तो यही गंदगी urethra के रास्ते से ऊपर फैल सकती है और urinary tract infection हो सकता है। तीसरा तरीका है कि kidney के रास्ते में अगर कोई रुकावट हो पथरी के कारण या अगर रास्ता छोटा हो तो यूरिन वहां पे ज़्यादा समय इकट्ठा होने के वजह से इन्फेक्शन हो सकता है। चौथा तरीका है कि अगर यूरिन bladder से कंप्लीटली इवैक्यूएट ना हुआ हो तो वहां पे bladder में यूरिन ज़्यादा देर तक इकट्ठा होने से यूरिन का इन्फेक्शन हो सकता है। ये यूजुअली पेशेंट्स जिनमें VUR यानी वेसाइको यूरेट्रिक रिफ्लक्स की तकलीफ या फिर ऐसे पेशेंट्स जिनका bladder अच्छे से काम नहीं कर रहा हो, इन्हें हम bladder डिसफंक्शन कहते हैं। और जो आखिरी कैटेगरी है वो हमारे जो बच्चे आईसीयू में एडमिट रहते हैं लंबे टाइम से, उनमें यूरिनरी कैथेटर्स रहते हैं, तो उनमें भी एक रिस्क होता है urinary tract infections होने का। तो कौन से पेशेंट्स में UTI का रिस्क ज़्यादा होता है? तो पहले तो जो पेशेंट्स पेशाब की जगह साफ नहीं रखते, जिन्हें कब्ज है, जिनकी यूरिनरी ट्रैक्ट के बनावट में ही प्रॉब्लम है या bladder फंक्शन खराब है, या फिर जिनको फाइमोसिस है या जिनकी इम्यूनिटी कम है, और आखिरी में आईसीयू के पेशेंट्स जिनमें कैथेटर्स है। तो कितना कॉमन है UTI? तो अगर हमने 100 बच्चों को पकड़ा जिनमें बुखार है तो उनमें से 7 बच्चों को UTI हो सकता है। इतना कॉमन है। तो बच्चों को क्या-क्या तकलीफ हो सकती है? तो पहले तो पेशाब करने में दर्द या जलन, बुखार के साथ चिल्स यानी ठंडी, पीठ के साइड में दर्द, बार बार पेशाब करना, पेशाब पकड़ के रखना, या फिर पेशाब का कंट्रोल ना हो सके, या फिर पेशाब का रंग सफ़ेद या पस जैसे और उसमें काफ़ी बदबू आना, ऐसे भी कंप्लेंट्स हो सकते हैं। तो आपने क्या करना है, अगर आपके बच्चे को ऐसे सिम्टम्स है तो आपके नज़दीकी पीडियाट्रिशियन के पास जाइए। अगर आपके पीडियाट्रिशियन को लगे तो वो शायद आपको एक पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजिस्ट को भी रिफ़र कर सकता है। ये यूजुअली तब होता है अगर UTI बार बार हो रहा हो, या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई स्ट्रक्चरल तकलीफ हो, या फिर kidney फंक्शन ख़राब हो रही हो। तो एक डॉक्टर क्या करेगा, आपसे हिस्ट्री लेगा, एग्जामिनेशन कराएगा, आपके बच्चे की और थोड़े टेस्ट कराएगा। तो ये टेस्ट कौन से होंगे? तो पहले तो एक यूरिन रूटीन, एक यूरिन कल्चर, एक सीबीसी, एक kidney फंक्शन टेस्ट और एक यूएसजी। इससे ये कंफर्म होगा कि आपके बच्चे में UTI है कि नहीं, और अगर है तो उसके साथ कोई यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम तो नहीं। अगर स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है तो आपसे तीन टेस्ट कराए जाएंगे depending on case to case basis. पहला होगा एमसीयू, जिसे मिक्चुरेटिंग सिस्टोयूरेथ्रोग्राम कहते हैं। ये टेस्ट में आपके बच्चे को एक एक्सरे मशीन के सामने लिटाया जाएगा, वहाँ पे आपके बच्चे के पेशाब के जगह से एक नली डाली जाएगी और उस ट्यूब से एक डाई डाला जाएगा और फिर बच्चे के फ़ोटोज़ खींचे जाएंगे। वो एक्सरे के फ़ोटोज़ में पता चलेगा कि यूरिनरी सिस्टम में कोई स्ट्रक्चरल अबनॉर्मलिटी है कि नहीं। फिर आते हैं डीएमएसए और डीटीपीए पे। ये न्यूक्लियर स्कैन्स होते हैं, इसमें आपके बच्चे के नसों से डाई डाला जाएगा और बच्चे के स्कैन्स लिए जाएंगे। डीएमएसए से हमें पता चलेगा कि हमारे kidney में कितना डैमेज और स्कारिंग है, और डीटीपीए से पता चलता है कि आपके बच्चे की kidney का फंक्शन कितना है और उसके साथ साथ यूरिनरी सिस्टम में कोई ब्लॉकेज है या नहीं, ये पता चलता है। तो अब ट्रीटमेंट क्या होगा? तो ट्रीटमेंट में इन्फेक्शन के लिए एंटीबायोटिक्स दिए जाएंगे कम से कम सात दिन और ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन तक, और कोई केसेस में अगर सिवियर इन्फेक्शन हो तो शायद और लंबा टाइम लग सकता है, और अगर स्ट्रक्चरल इशू हो तो आपको सर्जरी ही करवानी पड़ेगी। लेकिन जब तक हम सर्जरी करें, अगर रिफ्लक्स का प्रॉब्लम हो तो आपको सर्जरी होने तक यूरोप्रोफाइलैक्सिस लेना पड़ेगा और सर्जरी के बाद भी एक साल तक लेना पड़ेगा। यूरोप्रोफाइलैक्सिस यानी कम डोज में एक एंटीबायोटिक रोज देना पड़ता है, जिससे इन्फेक्शन के चांसेस कम होते हैं। तो अब आपने UTI से बचाने के लिए क्या-क्या करना है? तो सबसे पहले हमने कम से कम डेढ़ से दो लीटर पानी पीना है, अपने डाइट में फाइबर कंज्यूम करना है, फाइबर यानी फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, हरी सब्जियां। बच्चे के प्राइवेट पार्ट्स क्लीन रखने हैं, पेशाब को लंबे समय तक पकड़ के नहीं रखना है। ये यूजुअली हम लड़कियों में देखते हैं कि जब वो स्कूल जाते हैं तो वहाँ पे टॉयलेट्स बहुत गंदे रहते हैं, तो वो अवॉइड करते हैं टॉयलेट में जाने से, इसलिए वो यूजुअली स्कूल में जाने से पहले और स्कूल से आने के बाद यूरिन करते हैं। बट ऐसा हम एडवाइस नहीं करेंगे, कोशिश करें कि स्कूल में ही यूरिन पास करें।
फिर कई बच्चों में सर्कमसिजन भी कराना पड़ सकता है अगर बार बार UTI हो रहा हो। और आखिरी में यूएसजी हमने प्रेगनेंसी के वक्त करना है, जिससे हमें पता चले कि अगर kidney के रास्ते में कोई स्ट्रक्चरल अबनॉर्मलिटी है या नहीं। अब आते हैं इसके लॉन्ग टर्म आउटकम में, तो क्या-क्या तकलीफ हो सकती है। अगर आपके बच्चे को सिर्फ एक बार ही इन्फेक्शन हुआ है तो फिर डरने की कोई बात नहीं, लेकिन अगर बार-बार इन्फेक्शन हो रहा है तो kidney डैमेज के चांसेस ज़्यादा है और kidney फंक्शन ख़राब होने के चांसेस भी ज़्यादा है। इसलिए जब भी आपके बच्चे को UTI हो रहा हो तो उसे अच्छे से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। अगर ये वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, और अगर आपको कोई सवाल हो या सुझाव हो तो हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपको किडनीज के बारे में और जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर यहाँ पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।